Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे बिना कहे वो कोई काम नहीं करता, कभी तो बिना कहे कुछ कर लिया करो, वो बिना कहे मेरे लिए खाना ले आई, क्या तुम बिना कहे कोई काम नहीं कर सकते। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम बिना कहे किसी काम को करने के बारे में बात करते हैं, इनको english में बोलने के लिए हम विदाउट बीइंग टोल्ड का यूज़ करते हैं। विदाउट बीइंग टोल्ड का मतलब होता है बिना कहे या फिर बिन कहे। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले हमारे सेंटेंस का मेन पार्ट आता है जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है, और लास्ट में विदाउट बीइंग टोल्ड आता है और हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। बिना कहे वो कुछ नहीं करता या फिर बिन कहे वो कुछ नहीं करता। He doesn't do anything without being told. He doesn't do anything without being told. कभी तो बिना कहे कुछ कर लिया करो। Do ever do something without being told. Do ever do something without being told. Do ever का मतलब होता है कभी तो। वो बिना कहे मेरे लिए खाना ले आई। She got food for me without being told. She got food for me without being told. मेरी मम्मी बिना कहे मेरी बात समझ जाती हैं। My mother understands me without being told. My mother understands me without being told. क्या तुम बिना कहे कुछ नहीं कर सकते? Can't you do anything without being told? Can't you do anything without being told? उनके बच्चे बहुत समझदार हैं, वो बिना कहे मेहमानों के लिए पानी ले आते हैं। Their children are very sincere. They bring water for guests without being told. Their children are very sincere. They bring water for guests without being told. वो बिना कहे हमारा साथ दे रहे हैं। They are supporting us without being told. They are supporting us without being told. क्या उसने बिना कहे ऐसा किया था? Did he do this without being told? Did he do this without being told? अब एक सेंटेंस आपके लिए, उसने बिना कहे मेरी मदद की। इसको हम english में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।